तो अब हम location number 31 पर पहुंच गए हैं तो अगर आपने मेरे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो सबसे पहले चैनल को सबस्क्राइब करें क्योंकि सबस्क्राइब करने कि कोई पैसे नहीं जाते हैं और आप लोग को अच्छा अच्छा content भी मिलता है तो यह जो free tutorial है इसमें भी कोई appreciation तो जरूरी होती है तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा चैनल को ज्यादा से ज्यादा devices पर सबस्क्राइब करना पड़ेगा चैनल को मेरे चैनल की जो link है वो आप शेयर कर सकते हैं अपने यूट्यूब चैनल यूट्यूब स्टेटस पर यूट्यूब स function है जो कि है x की power 4 by 3 सबसे पहले इसका derivative निकालेंगे इसका जो first derivative होगा वो होगा 4 by 3 यह नीचा आजाएगा और x की power क्या रहे जाएगी 1 by 3 इसके critical points से कालेंगी यानि 4 by 3 को और x की power 1 by 3 को हम लोग किछीज के equal करेंगे 0 के equal जैसे कि हमें पता है यह हमारे पास equation number 1 है इसको जब हम लोग 0 के equal करेंगे तो हमारे पास जो x की value है वो हमारे पास 0 आजाएगी तो यह हमारे पास क्या हो गया हमारे पास critical point हो गया सबसे पहले function में क्या put करेंगे minus 1 put करेंगे जो minus 1 put करेंगे power क्या है 4 by 3 minus 1 से हमारे पास क्या जाएगा 1 आजाएगा next हम लोग critical point put करेंगे और इससे हमारे पास क्या आ जाएगा 0 और 4 by 3 इससे हमारे पास obviously 0 आ जाएगा और फिर क्या है हमारे पास 8 है तो हम लोग 8 put करेंगे तो 8 पे power क्या जाएगी 4 by 3 और इससे हमारे पास क्या जाएगा 16 तो अब हमें पता चल गिए इसमें absolute maximum minimum कौन सा है यहाँ पर लिखते है critical point के बारे में सबसे पहले वो है हमारे पास 0 absolute maximum के बारे में लिखते है जो के हमारे पास क्या है 16 at x equal to 8 absolute minimum के बारे में लिखते है जो के हमारे पास 0 है at x equal to 0 ठीके यह क्या होगए absolute maximum absolute minimum और यह हमारा question solve हो गया next question पर आ गए है जिसमें हमारे पावर क्या है 5 by 3 है तो सबसे पहले function का derivative निकालेंगे जो क्यों होगा 5 by 3 और x की पावर क्या रहे चाहेगी 2 by 3 ठीक है अब हम क्या करेंगे critical point निकालेंगे 0 की equal करेंगे इसको तो 5 by 3 को x की पावर 2 by 3 को जब हम लोग 0 की equal करेंगे तो हमारे पस critical point क्या निकलेगा x equal to 0 यह हमारे पस क्या हो गया critical point सबसे पहले function में minus 1 पुट करेंगे तो minus 1 पुट किया minus 1 power 5 by 3 इससे हमारे पस क्या आजाएगा इससे हमारे पस minus 1 आजाएगा फिर put करेंगे critical point जो के 0 है तो 0 5 by 3 हमारे पर 0 आ जाएगा again हम एक और value जो के 8 है वो put करेंगे तो यहाँ पर 8 put करते हैं 5 by 3 है इधर से हमारे पर 32 आ जाएगा अब absolute maximum absolute minimum को हमें पता चल गया यहाँ पर क्रिटिकल point के बारे में लिखेंगे जो के x equal to 0 है absolute maximum जो के हमारे पास क्या है 32 at x equal to 8 अब absolute minimum की बात करते हैं तो आपको पता है के absolute minimum हमारे पास क्या है वो है हमारे पास minus 1 at x equal to minus 1 तो हमारे पास क्या हो गया absolute minimum हो गया तो अब हमारे पास 33rd question आगया है जिसमें हमारे पास theta given है तो सबसे पहले function का derivative निकालेंगे 3 by 5 नीचे आजाएगा theta की value हमारे पास बच जाएगे minus 2 by 5 तीक है अब क्या होगा हम लोग critical point find करेंगे जो के x equal to 0 होगा तो यह हमारे पास क्या है critical point है अब क्या करेंगे values put करेंगे तो सबसे पहले function में हम लोग put करेंगे minus 32 तो यहाँ पर put करते हैं f g है तो g of x put करेंगे minus 32 इसमें हम लोग minus 32 को जब power देंगे 3 by 5 तो हमारे पास आजाएगा minus 8 and again हम लोग अपनी critical value यह जिरो put कर देंगे 0 put करेंगे तो हमारे पास क्या हैगा हमारे पास 0 ही आएगा और फिर हमारे पास one given है तो g of one put करेंगे one से हमारे पास क्या जाएगा one ही आजाएगा तो यहाँ पर हमारे spending गलत हो गई absolute maximum जो क्या हमारे पास क्या है one है at x equal to one और absolute minimum हमारे पास क्या है वो है minus 8 at x equal to minus 32 तो यह हमारे पास क्या हो गई absolute maximum minimum find हो गई तो 34th question पर आ गए हम लोग और यहाँ पर क्या करेंगे solution स्टार्ट करेंगे सबसे पहले हमारे पास जो function है वो h में given है और तीता में given है तो इसका हम लोग derivative निकाल देंगे इसका derivative हमारे पास हो जाएगा two और तीता की value हो जाएगी minus one by three जब हम लोग critical point निकालेंगे तो इसमें हमारे पास value zero हो जाएगी हमारे पस क्या है critical point है अब function में सबसे पहले क्या put करेंगे h given है minus 27 put करेंगे तो 3 minus 27 की power है 2 by 3 7 भी दिख देंगे यहापे तो इस पे हमारे पस क्या आजाएगा इससे हमारे पस 27 आजाएगा और यहाँ पर हमारे पस क्या है अब critical point है जो कि 0 है तो इससे हम लोग 0 put कर देंगे 2 by 3 जिससे हमारे पस क्या आजाएगा 0 आजाएगा अब हम लोग के पास क्या है 8 value है function में value 8 put करते है 3 8 की power हो जाएगी 2 by 3 जिससे हमारे पस आजाएगा 12 12 आएगा ठीक है तो 12 value आगई हमारे पास इसमें maximum minimum find करते है यहाँ पर लिखते है statement critical point है हमारे पास तीता equal to 0 और जो absolute maximum है वो है हमारे पास 27 at क्या है at x equal to minus 27 यह हो गई absolute maximum absolute minimum की बारी जो के है हमारे पास 0 at x equal to 0 तो देखें ज्यादा दर हमारे पास critical point पे ही absolute maximum minimum find हो जाता है इसलिए critical point को दिहान से निकाल लिएगा यह ना हो कि आप critical point को गलत निकाल लेगा और आप खुशी में बैठे रहे कि हमारे पास absolute maximum minimum है वो ठीक है मिलते हैं next video में with more questions thank you